बच्चो आज हम लोग आपकी पुस्तक सहज से पाठ दो सर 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 की कहानी पढ़ेंगे तो कहानी शुरू करते हैं एक दिन गीता और सीता सो रही थी तभी कम्रे की विजली कट गई उन्हें अचानक सर सर की आवाज आने लगी दोनों आवाज सुन कर डर गई आवाज कभी एक कोने से आती तो कभी दूसरे कोने से अंधेरे में उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था दोनों बहुत ज़्यादा डरने लगी तभी बिजली आ गई उन्होंने देखा कि पाली थीन में एक भावरा फसा है वो पाली थीन को लेकर उड़ रहा है पाली थीन से ही सर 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 की आवाज आ रही थी यह देखकर दोनों जोर जोर से हसने लगी तो बच्चो अप लोगों को यह कहानी कैसी लगी क्या आप लोगों के साथ भी कभी ऐसा हुआ है